देखिए हमारे सामने जो electric geyser है वो खराब है, उसको हमने नीचे उतार लिया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो हीटर element होता है उसके जो कनेक्शन होते हैं उनको आपको हटा लेना है। जो वायर जहां से हटाओगे उसको आपको याद रखना है, क्योंकि एक गलत वायर जोड़ने से आपका electric geyser नहीं चलेगा। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो न्यूट्रल और फेस लगे होते हैं उनको हटा लेंगे। दो वायर इंडिकेटर की होती है उनको हटा लेंगे, एक वायर अर्थिंग की होती है उसको भी हम हटा लेंगे। जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं वैसे आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से तीनों वायर को हटा लेना है, आपको याद भी रखना है। ये देखिए हमने दोनों वायर हटा दिए न्यूट्रल फेस की। तीसरी जो वायर है वो है अर्थिंग की, उसको भी हम हटा लेते हैं। और उसके बाद क्या करेंगे, हम जो दो थर्मोस्टेट लगे हैं जो कि ऑटो कट का काम करते हैं, ओवर हीटिंग होने पर यह ऑटो कट कर देता है या और भी कोई फॉल्ट होता है तो यह कट मार जाता है, यानी कट कर देता है हमारे electric geyser की पावर की सप्लाई को, उनको हम बाहर निकाल लेंगे। तो उसके बाद क्या होगा, है पूरी wiring वो बाहर निकल आई है। और उसके बाद हम इस हीटर element को बाहर निकालेंगे। बाहर निकालने के लिए आप इसमें तीन नट दिए होते हैं, तीन नट बोल्ट को आप इसको खोल लेंगे। खोलने के बाद बिल्कुल आसानी से आप इसको बाहर निकाल सकते हो। थोड़ा बहुत दिक्कत हो सकती है, लेकिन आप क्या करेंगे, स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको आप बाहर निकाल सकते हो। ये देखिए दोनों तरफ आप स्क्रू ड्राइवर लगा लीजिए, प्लायर की भी मदद ले सकते हैं और इसको बाहर निकाल सकते हैं बिल्कुल आसानी से। लेकिन दोस्तों थोड़ा सा मशक्कत करनी होगी, बिल्कुल दिमाग से काम लेना होगा तभी यह बाहर निकलेगा। और दोस्तों इसके बाद आपको बताएंगे कि कैसे आप इससे, यानी कि अगर आप ये वीडियो ध्यान से देख रहे हैं तो कैसे केवल और केवल दो सौ ढाई सौ रुपये में आप अपना जो electric geyser है, जो कि मार्केट में अगर नया खरीदते हो तो दस हजार रुपये के अराउंड आने वाला है, उसको आप केवल और केवल दो सौ ढाई सौ रुपये में ठीक कर सकते हो। देखिए हमने जो पुराना हीटर element है वो बाहर निकाल लिया है जो कि फट चुका था। उसी वजह से ये जो सही कारण था electric geyser खराब होने का वो ये था कि जो element है वो खराब हो चुका था। ठीक है दोस्तों, अब हम इसको चेंज कर देंगे और चेंज करने के बाद आपको दिखाएंगे कि प्रोसेस क्या होती है इसको चेंज करने की। देखिए हीटर element को पहले हमने बाहर निकाल दिया है और अब क्या करेंगे, इस electric geyser को हम थोड़ा सा साफ कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों इसमें काफी ज्यादा डस्ट जमा हो जाती है। ये देखिए इसको हम अच्छे से पहले साफ कर लेंगे। जो पुराना पानी है, यानी कि पुराना जो डस्ट है, गंदा पानी है, उसको बाहर निकाल लेंगे, गीजर को अच्छे से साफ कर लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, अच्छी क्वालिटी की एक हीटर element लाएंगे और उसको इंस्टॉल करेंगे। देखिए इंस्टॉल करने की जो प्रोसेस होती है वो बहुत ध्यान से आप देख लीजिएगा, क्योंकि प्रोसेस अगर गलत करते हो तो आपका जो electric geyser है वो सही नहीं चलेगा, लीकेज होगा। सबसे पहले क्या करेंगे, जो स्टील जो रबर होता है, जो सील होती है, उसको आप अच्छे से, जो तीन अंदर नट लगे होते हैं उसमें आप अच्छे से लगा लेंगे।
और उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, जो एलिमेंट होता है उसको इसके अंदर फिट कर देंगे। और अगर आप अच्छे से यह काम कर देते हैं तो आपको नया geyser लाने की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ने वाली है। बिल्कुल अच्छे तरीके से आपका जो geyser है ये चलेगा। अब क्या करेंगे, वार्सल लगाएंगे। दोस्तों एक एक स्टेप को ध्यान से देखना है, तीनों जगह वार्सल लगानी है। वार्सल लगाने के बाद जो तीन नट है उनको स्टेप बाय स्टेप, यानी एक साथ किसी भी एक नट को टाइट नहीं करना है, तीनों नट को थोड़ा थोड़ा करके बारी बारी से टाइट कर देना है। देखिए तीनों नट को हमने बारी बारी से टाइट कर दिया है अच्छे तरीके से। और अब दोस्तों क्या करेंगे, अब इसके जो कनेक्शन है वो आपको बिल्कुल आसानी से हम बताने वाले हैं, पूरे कंप्लीट रूप से आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा। तो देखिए तीनों को हम बारी बारी से नट को पहले अच्छे से टाइट कर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों अगर आप इसको टाइट नहीं करते हो तो लीकेज की संभावना बनी रहेगी। और इस तरीके से आप दो सौ ढाई सौ रुपये में आपका जो electric geyser है घर पर ठीक कर सकते हो। प्रोसेस आप सीख लेना, wiring आप सीख लेना। अगर किसी भी प्रकार का आपका कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपको उस कमेंट में आपका उसका जो हल है वो बताएंगे। wiring समझ में नहीं आ रही है वो भी बताएंगे, सब कुछ आपको बताएंगे। अब देखिए अब क्या करना है आपको, अब जो थर्मोस्टेट जैसे हमने निकाले थे, जहां से निकाले थे वहां पर हम वापस लगा देंगे। देखिए और उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आप क्या करेंगे, जो ग्रीन कलर की वायर है जो अर्थिंग की है, जो हमने इस बॉडी में से, यानी कि जो इसकी geyser की बॉडी होती है उसके साथ कनेक्ट थी, उसको हम सबसे पहले वैसे ही कनेक्ट कर देंगे जैसे हमने यहाँ से हटाया था। ये देखिए जो geyser की बॉडी थी, टैंक था, उसके साथ हमने इसको कनेक्ट कर रखा था, उसके साथ हम दोबारा से इसको कनेक्ट कर देंगे। और उसके बाद बारी बारी से जो न्यूट्रल और फेस जो हमने जहां से हटाई थी, ये देखिए इसको कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद जहां से न्यूट्रल और फेस जो हीटर एलिमेंट को मिली थी, जहां से उसको हटाया था, वहां से उसको बारी बारी से कनेक्ट कर देंगे हीटर एलिमेंट के साथ। और जो इंडिकेटर की वायर है उसको भी हमें ध्यान से उसमें कनेक्ट कर देना है। तो इस तरीके से दोस्तों आप क्या करेंगे, आप आपके electric geyser को केवल और केवल 200 या 250 रुपए में खुद घर पर ठीक कर सकते हो। किसी भी प्रकार का कोई सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो, हम उसका आपका जवाब देंगे। किसी भी प्रकार का कोई भी सवाल हो हम उसको आपको समझाने की कोशिश करेंगे वीडियो में। तो देखिए दोस्तों आपका electric geyser बिल्कुल अच्छे तरीके से चलने लग जाएगा। किसी प्रकार का कोई भी आपका सुझाव हो, सवाल हो, वो आप पूछ सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं एक और वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।